स्टूडेंट, आपका स्वागत है Nageen best digital learning channel में। आज हम लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्थ की हिंदी बुक आरोह भाग दो का चैप्टर नंबर फिफ्टीन, श्रम विभाजन और जाति प्रथा। आज हम इस चैप्टर के अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्नों को करेंगे, यानी गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देंगे, जिसके लेखक है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी। उन्होंने इस चैप्टर में प्राचीन काल में भारतीय समाज चार वर्गों में बटा था। कौन कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। और प्रत्येक वर्ग के लिए कुछ निश्चित कार्य निर्धारित किए गए थे, जैसे ब्राह्मण का कार्य कर्मकांड व वेद पुराण आदि का अध्ययन करना, क्षत्रिय का कार्य देश रक्षा करना, वैश्य का वर्ग का कार्य व्यवसाय और शूद्र वर्ग का कार्य साफ सफाई आदि का था। उस समय समाज में जातिवाद पूरी तरह से हावी था और सभी लोगों को अपनी जाति के हिसाब से ही समाज में निश्चित कार्य करने पड़ते थे। ब्राह्मण वर्ग को समाज में सबसे ऊंची जाति और शूद्र वर्ग को सबसे नीची जाति माना जाता था। सन उन्नीस में भारत आज़ाद हुआ और पूरे देश में भारतीय संविधान लागू हुआ। संविधान में दलित व अन्य निम्न वर्ग की जातियों के उत्थान के लिए विशेष प्रावधान किए गए। उन्हें पढ़ने लिखने व नौकरी आदि में आरक्षण दिया गया ताकि वो भी समाज में सिर उठाकर जी सके, अपनी पसंद के अनुसार अपना कार्य क्षेत्र चुन सके और अपना जीवन स्वतंत्रता पूर्वक व समानता के साथ जी सके। आज़ादी के बाद धीरे धीरे समाज में परिवर्तन हुआ, लोगों के विचारों में भी परिवर्तन आया। आज हर धर्म, हर जाति का व्यक्ति अपनी मनपसंद की शिक्षा ग्रहण करके अपने कार्य या पेशे को चुनने के लिए स्वतंत्र है। वह अपनी रुचि के अनुसार अपना कार्यक्षेत्र चुन भी रहा है। सरकार ने भी निम्न व पिछड़ी जातियों के उत्थान के लिए अनेक जन कल्याणी योजनाएं चलाई हैं। महात्मा गांधी ने शूद्र जाति को हरिजन यानी भगवान के लोग नाम देकर संबोधित किया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने जीवन भर गरीब, दलित व निम्न वर्ग के उत्थान के लिए अनेक प्रयास किए। यह पाठ उन्हीं के विचारों पर आधारित है। तो अब हम इनके गद्यांश के पैराग्राफ के प्रश्नों के उत्तर करेंगे।
हमने पहले इसका एक्सप्लेनेशन किया, पाठ्य पुस्तक से संबंधित प्रश्नों के उत्तर किए। अब हम इसके गद्यांश के प्रश्नों के उत्तर करेंगे। प्रश्न नंबर एक, यह विडंबना की बात है कि इस युग में भी जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है। इसके पोषक कई आधारों पर इसका समर्थन करते हैं। समर्थन का एक आधार यह कहा जाता है कि आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है। चूँकि जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है, इसलिए इसमें कोई बुराई नहीं है। इस तर्क के संबंध में पहली बात तो यही आपत्तिजनक है कि जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ श्रमिक विभाजन का भी रूप लिए हुए है। इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर। लेखक किस विडंबना की बात कर रहा है? भाई, इस पैराग्राफ में लेखक किस विडंबना की बात कर रहा है कि आधुनिक इस युग में भी जातिवाद के पेश को पोषकों की कमी नहीं है, यानी जातिवाद को रखने के वाले, यानी धारण करने वाले, भेदभाव करने वाले की भी कमी नहीं है। लेखक कह रहा है कि आधुनिक युग में भी कुछ लोग जातिवाद के पोषक हैं, वे इसे बुराई नहीं मानते, वह इस प्रवृत्ति को वह विडंबना कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जातिवाद के पोषक अपने समर्थन में क्या तर्क देते हैं? भाई, जो जातिवाद के पोषक होते हैं वो अपने समर्थन में क्या तर्क देते हैं? जातिवाद के पोषक अपने मत में समर्थन में कहते हैं कि आधुनिक सभ्य समाज में कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक माना गया है। जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का दूसरा रूप है, अतः इसमें कोई बुराई नहीं है। भाई, जातिवाद के पोषक अपने मत के समर्थन में कहते हैं कि आधुनिक सभ्य समाज में कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक माना गया है। जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का दूसरा रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक क्या आपत्ति दर्ज कर रहा है? भाई, लेखक क्या आपत्ति दर्ज कर रहा है? लेखक जातिवाद के पोषकों के तर्क को सही नहीं मानता। भाई, जो जातिवाद को रखते हैं, उसको स्वीकार करते हैं, उनके तर्क को सही नहीं मानता। वह कहता है कि जाति प्रथा केवल श्रम विभाजन ही नहीं करती। भाई, जो जाति प्रथा है वो श्रम विभाजन ही नहीं करती, ये श्रमिक विभाजन का भी रूप लिए हुए है।
श्रम विभाजन और श्रमिक विभाजन दोनों में अंतर है। भाई श्रम विभाजन और श्रमिक विभाजन दोनों में अंतर होता है। नेक्स्ट है, लेखक किन पर व्यंग्य कर रहा है? लेखक आधुनिक युग में जाति प्रथा के समर्थकों पर व्यंग्य कर रहा है। नेक्स्ट पैराग्राफ, प्रश्न नंबर दो, श्रम विभाजन निश्चय ही सभ्य समाज की आवश्यकता है। भाई श्रम विभाजन सभ्य समाज की आवश्यकता है, परंतु किसी भी सभ्य समाज में श्रम विभाजन की व्यवस्था श्रमिकों का विभिन्न वर्गों में अस्वाभाविक विभाजन नहीं करती। भाई जो श्रम विभाजन की व्यवस्था है वो श्रमिकों का विभाजन नहीं करती। भारत की जाति प्रथा की एक और विशेषता यह है कि यह श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन ही नहीं करती, बल्कि विभाजित विभिन्न वर्गों को एक दूसरे की अपेक्षा ऊंच नीच भी करार देती है। भाई जो श्रमिकों का स्वाभाविक विभाजन विभाजन है ना, वो केवल विभाजित विभिन्न वर्ग, जो चार वर्गों में एक दूसरे की अपेक्षा ऊंच नीच नहीं देखती, करार देती है, जो कि विश्व के किसी भी समाज में नहीं पाया जाता। केवल भारत में ही यह जाति प्रथा पाई जाती है। इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देखिए। श्रम विभाजन के विषय में लेखक क्या कहता है? भाई डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी श्रम विभाजन के विषय में क्या कहते हैं? श्रम विभाजन के विषय में लेखक कहता है कि आधुनिक समाज में श्रम विभाजन आवश्यक है, परंतु कोई भी सभ्य समाज श्रमिकों का विभिन्न वर्गों में अस्वाभाविक विभाजन नहीं करता। भाई सभ्य समाज में श्रमिकों का विभाजन नहीं किया, किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की जाति प्रथा की क्या विशेषता है? भारत की जाति प्रथा श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन तो करती ही है, साथ ही वह इन वर्गों को एक दूसरे से ऊंचा नीचा भी घोषित करती है। भाई भारत में जो जाति प्रथा है ना, वो श्रमिकों जो श्रम करते हैं, मेहनत करते हैं, उनमें अस्वाभाविक विभाजन तो करती करती है, फिर स्वाभाविक नहीं होता वो विभाजन, अस्वाभाविक होता है। और साथ ही वो इन वर्गों को एक दूसरे में यानी उन लोगों में ऊंच नीच के घोषित करती है। श्रम विभाजन व श्रमिक विभाजन में क्या अंतर है? श्रम विभाजन का अर्थ है अलग अलग व्यवसायों का वर्गीकरण। श्रम मैंने कार्य, अलग अलग व्यवसायों का वर्गीकरण। श्रमिक विभाजन का अर्थ है जन्म के आधार पर व्यक्ति का व्यवसाय व स्तर निश्चित कर देना। भाई जन्म से ही उनकी व्यवसाय और स्तर निश्चित कर देना, वो है श्रमिक विभाजन। और श्रम विभाजन है अलग अलग व्यवसायों का वर्गीकरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के अन्य समाज में क्या नहीं पाया जाता? आंसर, विश्व के अन्य समाज में श्रमिकों के विभिन्न वर्गों को एक दूसरे से नीचा नहीं दिखाया जाता। भाई, विश्व में जो अन्य समाज है, विश्व में और भी देश है, उनमें श्रमिकों को विभिन्न वर्गों को श्रमिकों के विभिन्न वर्गों को एक दूसरे से नीचा नहीं दिखाया जाता। वहाँ पे सभी को एक समान ही माना जाता है। केवल भारत में ही श्रम विभाजन में अलग-अलग व्यवसायों का वर्गीकरण किया जाता है। प्रश्न नंबर तीन, जाति प्रथा पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण ही नहीं करती, बल्कि मनुष्य को जीवन भर के लिए एक पेशे में बाँध भी देती है। भले ही पेशा अनुपयुक्त या अपर्याप्त होने के कारण वह भूखों मर जाए। आधुनिक युग में यह स्थिति प्राय आती है, क्योंकि उद्योग धंधों की प्रक्रिया व तकनीक में निरंतर विकास और कभी-कभी अकस्मात परिवर्तन हो जाता है, जिसके कारण मनुष्य को अपने पेशा बदलना की आवश्यकता पड़ सकती है। यही पर, प्रतिकूल परिस्थितियों में भी मनुष्य को अपना पेशा बदलने की स्वतंत्रता ना हो तो इसके लिए भूखों मरने के अलावा क्या चारा रह जाता है। बदलने की स्वतंत्रता ना हो तो इनके लिए भूखे मरने के अलावा कोई चारा नहीं रह जाता। हिंदू धर्म की जाति प्रथा किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की अनुमति नहीं देती। भाई हिंदू धर्म की जो जाति प्रथा है, किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की अनुमति नहीं देती जो उसका पैतृक पेशा ना हो। भाई पैतृक पेशे को ही वो आगे बढ़ा सकता है, उसको कर सकता है, उसमें चाहे प्रतिकूल परिस्थितियाँ आ जाए फिर भी उसे चाहे भूखे मरने की नौबत आ जाए पर वो अपना व्यवसाय चेंज नहीं कर सकती, बदल नहीं सकती। वह उसमें परंपरागत होती है, पारंगत हो, हो। इस प्रकार पेशा परिवर्तन की अनुमति ना देकर जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण बनी हुई है। इससे आधारित प्रश्न उत्तर। प्रश्न नंबर वन, जाति प्रथा किसका पूर्व निर्धारण करती है, उसका क्या दुष्परिणाम होता है? भाई जाति प्रथा जो है वो किसका पूर्व निर्धारण करती है और उसका क्या बुरे परिणाम निकलते हैं? जाति प्रथा पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है। भाई जो जाति प्रथा है पेशे का यानी व्यवसाय का पूर्व निर्धारण करती है। भाई जन्म से ही पैतृक कार्य को ही पूर्व निर्धारण करती है। वह मनुष्य को जीवन भर के लिए एक पेशे से बाँध देती है। पेशा अनुपयुक्त या अपर्याप्त होने के कारण व्यक्ति को भूखा मरना पड़ सकता है। भाई पेशा अनुपयुक्त भी हो सकता है, अपर्याप्त भी हो सकता है, फिर फिर भी वो उसे बदलने का अनुमति नहीं देती है, उसे एक ही पेशे में बांधे रखती है और उसे भूखा मरना पड़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक युग में पेशा बदलने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? भाई आधुनिक युग में लोगों को पेशा बदलने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? आधुनिक युग में उद्योग धंधों का स्वरूप बदलता रहता है। तकनीक के विकास से किसी भी व्यवसाय का रूप बदल जाता है। भाई तकनीक, नई नई तकनीकी आने से व्यवसाय का रूप भी बदल जाता है, उसमें कार्य करने का प्रयोग भी बदल जाता है। इस कारण व्यक्ति को अपना पेशा बदलना पड़ सकता है। नंबर थ्री, पेशा बदलने की स्वतंत्रता ना होने से क्या परिणाम होता है? भाई तकनीक व विकास प्रक्रिया के कारण उद्योगों का स्वरूप बदल जाता है। इस कारण व्यक्ति को अपना व्यवसाय बदलना पड़ता है। यदि उसे अपना पेशा बदलने की स्वतंत्रता ना हो तो उसे भूखा ही मरना पड़ेगा। भाई उसे अगर अपना पेशा बदलने की स्वतंत्रता नहीं है तो उसे अपने कार्य को, अपने पेशे को अनुपयुक्त और अपर्याप्त होने के कारण उसे भूखा ही मरना पड़ सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर, हिंदू धर्म की क्या स्थिति है? हिंदू धर्म में जाति प्रथा दूषित है। भाई हिंदू धर्म के अंदर सबसे बड़ी कमी क्या है? जाति प्रथा, जो बहुत ही दूषित है। वह किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की आज़ादी नहीं देती। भाई जो जाति प्रथा है हिंदू धर्म के अंदर, वो किसी व्यक्ति को भी पेशा चुनने की अनुमति नहीं देती जो उसका पैतृक पेशा ना हो। पैतृक पेशा यानी पिता के खानदानी पेशा जो पीछे चलता चला आ रहा है, पेशा ना हो, भले ही वह उसमें परम पारंगत हो। नेक्स्ट, आगे के गद्यांश के प्रश्न उत्तर हम मेरी कल्पना का आदर्श समाज के पार्ट टू के ऊपर करेंगे। प्रश्न नंबर चार, फिर मेरी दृष्टि में आदर्श समाज क्या है? भाई लेखक कहता है कि मेरी दृष्टि में आदर्श समाज क्या है। ठीक है, यदि ऐसा पूछेंगे तो मेरा उत्तर होगा कि मेरा आदर्श समाज स्वतंत्रता, समता और भ्रातृता पर आधारित होगा। भाई वो अपना भाषण तैयार कर रहे हैं, भाषण जो हो नहीं पाया 1936 में, उसमें, और तब उन्होंने अपने भाषण तैयार करते हुए उन्होंने लिखा था कि मेरी दृष्टि में आदर्श समाज क्या है। भाई लोग मुझसे क्वेश्चन करेंगे कि आपकी दृष्टि में आदर्श समाज क्या है, तो मैं उसका आंसर क्या दूँगा? भाई ऐसा अगर लोगों ने पूछा तो उसका उत्तर होगा मेरा आदर्श समाज स्वतंत्रता, समता, भ्रातृता पर आधारित होगा। क्या यह ठीक नहीं है? भ्रातृता अर्थात भाईचारे में किसी को क्या आपत्ति हो सकती है? फिर लेखक कहते हैं कि मैं ये कहूँगा कि भाईचारे में किसी को क्या आपत्ति हो सकती है?
किसी भी आदर्श समाज में इतनी गतिशीलता होनी चाहिए कि जिससे कोई भी वांछित परिवर्तन समाज के एक छोर से दूसरे छोर तक संचारित हो सके। ऐसे समाज के बहुविधि हितों में सबका भाग होना चाहिए और सबको उनकी रक्षा के प्रति सजग रहना चाहिए। सामाजिक जीवन में अबाध संपर्क के अनेक साधन व अवसर उपलब्ध रहने चाहिए। तात्पर्य यह है कि दूध पानी के मिश्रण की तरह भाईचारे का यही वास्तविक रूप है और इसी का दूसरा नाम है लोकतंत्र। इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देखिए। लेखक ने किन विशेषताओं को आदर्श समाज की धुरी माना है और क्यों? भाई लेखक ने किन विशेष, भाई ऐसी कौन सी विशेषताएँ हैं जिनको आदर्श समाज की धुरी माना है? लेखक उस समाज को आदर्श मानता है जिसमें स्वतंत्रता, समानता व भाईचारा हो, उसमें इतनी गतिशीलता हो कि सभी लोग एक साथ सभी परिवर्तनों को ग्रहण कर सके। ऐसे समाज में सभी के सामूहिक हित होने चाहिए और सबको सबकी रक्षा के प्रति सजग रहना चाहिए। भाई ऐसे समाज को सही मानता है जिसमें सामूहिक हित होने चाहिए और सबकी रक्षा के प्रति सजग रहना चाहिए। लोग परिवर्तन को ग्रहण कर, सभी लोग परिवर्तन को ग्रहण करें, उनके भाईचारे में गतिशीलता होनी चाहिए। प्रश्न नंबर दो, भारतीयता के स्वरूप को स्पष्ट कीजिए। भाई भ्रातृता के का अर्थ है भाईचारा, यानी भाईचारा के स्वरूप को स्पष्ट कीजिए। लेखक ऐसा भाईचारा चाहता है जिसमें बाधा ना हो, अभी सभी सामूहिक रूप से एक दूसरों के हितों को समझे और एक दूसरे की रक्षा करे। अबाध संपर्क का क्या अर्थ है? भाई अबाध संपर्क का अर्थ है बिना बाधा के संपर्क। भाई बिना बाधा के संपर्क कैसे संभव है? इन संपर्कों में साधन व अवसर सबको मिलने चाहिए। भाई बिना बाधा के संपर्क का क्या मतलब है? इन संपर्कों में साधन व अवसर सबको मिलने चाहिए। लोकतंत्र का वास्तविक स्वरूप क्या है? भाई लोकतंत्र का वास्तविक स्वरूप क्या है? भाईचारा। लोकतंत्र का वास्तविक स्वरूप भाईचारा है। यह दूध पानी के मिश्रण की तरह होता है, इसमें उदारता होती है। भाई भाईचारे में उदारता होती है। प्रश्न नंबर पाँच, जाति प्रथा के पोषक जीवन, शारीरिक सुरक्षा संपत्ति के अधिकार की स्वतंत्रता को तो स्वीकार कर लेंगे, परंतु मनुष्य की सक्षम और प्रभावशाली प्रयोग की स्वतंत्रता देने के लिए जल्दी तैयार नहीं होंगे, क्योंकि इस प्रकार की स्वतंत्रता का अर्थ होगा अपना व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता किसी को नहीं है, तो उसका अर्थ उसे दासता में जकड़ कर रखना होगा। भाई यहाँ पर जाति प्रथा के साथ साथ दासता का मतलब बताया गया है कि दासता में जकड़, दासता का अर्थ होता है जकड़न, क्योंकि दासता केवल कानूनी पराधीनता को नहीं कहा जा सकता। दासता में वह स्थिति भी सम्मिलित है जिसमें कुछ व्यक्तियों को दूसरे लोगों द्वारा निर्धारित व्यवहार एवं कर्तव्यों का पालन करने के लिए विवश होना पड़ता है। भाई दूसरों के कर्तव्यों और व्यवहारों को मानने के लिए उन्हें विवश होना पड़ता है, मजबूरी में आकर उनके कर्तव्यों का पालन करना पड़ता है। यह स्थिति कानूनी पराधीनता न होने पर भी पाई जा सकती है। उदाहरणतः जाति प्रथा की तरह ऐसे वर्ग वर्ग होना संभव है जहाँ कुछ लोगों की अपनी इच्छा के विरुद्ध पेशे अपनाने पड़ते हैं। भाई जाति प्रथा के पोषक जीवन और शारीरिक सुरक्षा संपत्ति के अधिकार की स्वतंत्रता तो स्वीकार कर लेंगे, परंतु मनुष्य के प्रभावशाली प्रयोग जल्दी तैयार नहीं होंगे। उन इस स्वतंत्रता का अर्थ होगा अपने व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता। भाई सबसे बड़ी स्वतंत्रता क्या होगी? जब लोगों को अपने व्यवसाय को खुद चुनने की स्वतंत्रता होगी। और दासता का अंत भी जब ही होगा कि जकड़न, जब लोगों, जब लोग दूसरों के बनाए नियमों का पालन करने के लिए विवश ना होना पड़े। यह स्थिति कानूनी पराधीनता न होने पर भी पाई जा सकती है। भाई जाति प्रथा के इस ऐसे वर्ग का होना संभव है जहाँ कुछ लोगों की अपनी इच्छा के विरुद्ध पेशे अपनाने पड़ते हैं। इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर। लेखक के अनुसार जाति प्रथा के समर्थक किन अधिकारों को देने के लिए राजी हो सकते हैं, किन्हें नहीं। भाई जाति प्रथा के समर्थक जो है किन अधिकारों को देने के लिए राजी हो सकते हैं और किन अधिकारों को देने के लिए नहीं। लेखक के अनुसार जाति प्रथा के समर्थक जीवन, शारीरिक सुरक्षा, संपत्ति के अधिकार को देने के लिए राजी हो सकते हैं, किंतु मनुष्य के सक्षम व प्रभावशाली प्रयोग की स्वतंत्रता देने के लिए तैयार नहीं है। भाई वो लोग सक्षम व प्रभावशाली प्रयोग की स्वतंत्रता देने के लिए तैयार नहीं है।
दासता के दो लक्षण स्पष्ट कीजिए। भाई दासता के दो लक्षण कौन से हैं? पहला लक्षण है कानूनी, दूसरा लक्षण है जिसमें कुछ व्यक्तियों को दूसरे लोगों द्वारा निर्धारित व्यवहार व कर्तव्यों का पालन करने के लिए विवश किया जाता है। भाई लोगों को विवश, मजबूर किया जाता है कर्तव्य और व्यवहारों को। भाई जिन लोगों ने, बड़े लोगों ने, उच्च जाति के लोगों ने कर्तव्य और व्यवहार निर्धारित कर दिए हैं और निम्न शूद्र वर्ग को उन कर्तव्य और व्यवहारों को मानने के लिए विवश किया जाता है, उसे दासता का दूसरा लक्षण कहा जाता है। पहला लक्षण होता है कानूनी। व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता ना दिए जाने पर लेखक ने क्या संभावना व्यक्त की है, स्पष्ट कीजिए। भाई अंबेडकर ने, लेखक अंबेडकर ने व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता ना दिए जाने पर लेखक ने क्या संभावना व्यक्त की है? भाई लेखक ने संभावना व्यक्त की है व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता न दिए जाने पर लेखक ने यह संभावना व्यक्त करता है कि समाज उन लोगों को दासता में जकड़ कर रखना चाहता है। भाई यह समाज उन्हें स्वतंत्र नहीं करना चाहता, उन्हें दासता में यानी जाति प्रथा के भेदभाव में जकड़ कर रखना चाहता है। क्वेश्चन नंबर चार, जाति प्रथा की तरह ऐसे वर्ण होना से अंबेडकर का क्या आशय है? भाई जाति प्रथा के इसका आशय है समाज में अनेक ऐसे वर्ग हैं जो अपनी इच्छा के विरुद्ध थोपे गए व्यवसाय करते हैं। भाई लोग ऐसे, कई ऐसे वर्ग के लोग हैं जो अपनी इच्छा के विरुद्ध, भाई उनकी इच्छा नहीं होती है उस व्यवसाय को करने में, फिर भी अपनी इच्छा के विरुद्ध थोपे गए व्यवसाय को करते हैं। वे चाहे कितने ही योग्य हों, उन्हें परंपरागत व्यवसाय करने पड़ते हैं, भी उन्हें पैतृक व्यवसाय पेशे करने पड़ते हैं। प्रश्न नंबर छः, व्यक्ति विशेष के दृष्टिकोण से असमान प्रयत्न के कारण असमान व्यवहार को अनुचित नहीं कहा जा सकता। भाई व्यक्ति विशेष के दृष्टिकोण से देखा जाए तो असमान प्रयत्न के कारण असमान व्यवहार को अनुचित नहीं कहा जा सकता। साथ ही प्रत्येक व्यक्ति को अपनी क्षमता का विकास करने का पूरा प्रोत्साहन देना सर्वथा उचित है। भाई हर आदमी को अपनी क्षमता के विकास का, भी अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी शक्ति के अनुसार अपना प्रोत्साहन दिखाने का पूरा उचित अवसर मिलना चाहिए। परंतु यदि मनुष्य प्रथम दो बातों में असमान है तो इस आधार पर उनके साथ भिन्न व्यवहार उचित है।
भाई, अगर वो अपनी बातों में जो पहले दो बातें थी उनमें असमान है तो उनके साथ भिन्न व्यवहार उचित है। उत्तम व्यवहार के हक की प्रतियोगिता में वे लोग निश्चय ही बाजी मार ले जाएँगे, जिन्हें उत्तम कुल, शिक्षा, पारिवारिक ख्याति, पैतृक संपदा और व्यवसायिक प्रतिष्ठा का लाभ प्राप्त है। इस प्रकार पूर्ण सुविधा संपन्नों को ही उत्तम व्यवहार का हकदार माना जाना वास्तव में निष्पक्ष निर्णय नहीं कहा जा सकता, क्योंकि यह सुविधा संपन्नों के पक्ष में निर्णय देना होगा। भाई, जो यह सब सुविधाएँ हैं उत्तम वर्ग के लिए, उत्तम व्यवहार के लिए तो यह सुविधा संपन्नों के पक्ष में निर्णय देना होगा। अतः न्याय का तकाजा यह है कि जहाँ हम तीसरे यानी प्रयासों की असमानता जो मनुष्यों ने अपने वंश की बात की है, वो आधार पर मनुष्यों के साथ असमान व्यवहार को उचित ठहराते हैं, वहाँ प्रथम दो आधारों जो मनुष्य को अपने वंश की बात, बातें नहीं है, उनके साथ असमान व्यवहार नितांत अनुचित है। हमें ऐसे व्यक्तियों के साथ यथासंभव समान व्यवहार करना चाहिए। दूसरे शब्दों में अगर कहा जाए तो समाज को यदि सदस्यों से अधिकतम उपयोगिता प्राप्त करनी है, भाई लोगों से अधिक उपयोगिता प्राप्त करनी है, उनसे काम निकलवाना है, तो यह तो संभव है जहाँ तक संभव हो कि समाज के सदस्यों को आरंभ से ही समान अवसर और समान व्यवहार उपलब्ध कराया जाए। भाई समाज के लोगों से अगर तुम्हें अधिक कार्य प्राप्त करना, उनकी उपयोगिता प्राप्त करनी है, तो उन्हें समाज में समान अवसर और समान व्यवहार उपलब्ध कराया जाए तो वो अधिकतम उपयोगी बन सकते हैं। इस पैराग्राफ पर निर्धारित प्रश्नों को देखिए। लेखक किस असमान व्यवहार को अनुचित नहीं मानता? भाई किस असमान व्यवहार को अनुचित नहीं मानता? लेखक उस असमान व्यवहार को अनुचित नहीं मानता जो व्यक्ति विशेष के दृष्टिकोण से असमान प्रयत्न के कारण किया जाता है। भाई जो व्यक्ति विशेष के दृष्टिकोण से असमान होता है और किया जाता है। लेखक किस बात को निष्पक्ष निर्णय नहीं मानता? प्रश्न नंबर टू, लेखक किस बात को निष्पक्ष निर्णय नहीं मानता? आंसर, लेखक कहता है कि उत्तम व्यवहार प्रतियोगिता में उच्च वर्ग बाजी मार जाता है। भाई उच्च वर्ग के जो लोग होते हैं उत्तम व्यवहार के कारण बाजी मार जाते हैं, क्योंकि उसे शिक्षा, पारिवारिक ख्याति, पैतृक संपदा और व्यवसायिक प्रतिष्ठा का ज्ञान होता है, लाभ प्राप्त होता है। ऐसे में उच्च वर्ग को उत्तम व्यवहार का हकदार माना जाना निष्पक्ष निर्णय नहीं है। भाई उनके उच्च वर्ग के लोगों को निष्पक्ष निर्णय नहीं माना जाना चाहिए, क्योंकि उच्च वर्ग के पास सारी सुविधाएँ उपलब्ध होती है। न्याय का तकाजा क्या है? भाई न्याय का तकाजा क्या है? न्याय का तकाजा यह है कि व्यक्ति के साथ वंश, परंपरा व सामाजिक उत्तराधिकार के आधार पर असमान व्यवहार न करके समान व्यवहार करना चाहिए। भाई न्याय का तकाजा क्या कहता था कि व्यक्ति को सामाजिक उत्तराधिकार के आधार पर असमान व्यवहार न करके समान व्यवहार करना चाहिए। समाज अपने सदस्यों से अधिकतम उपयोगिता कब प्राप्त कर सकता है? भाई समाज जो है अपने सदस्यों से अधिकतम उपयोगिता तभी प्राप्त कर सकता है जब समाज के सदस्यों को आरंभ से ही समान अवसर व समान व्यवहार उपलब्ध करा जाएँगे। भाई जो समाज के अंदर सदस्य हैं, समाज के सदस्यों से वो कब अधिक से अधिक कार्य करवा सकता है? जब वो उन सदस्यों को समान अवसर और समान व्यवहार उपलब्ध कराएगा। तो इस प्रकार हमने गद्यांशों पर आधारित प्रश्नों के उत्तर को किया, हमने अच्छे से पाठ के चैप्टर्स को पढ़ा, अच्छे से लाइन टू लाइन इसको एक्सप्लेन किया, पाठ्य पुस्तक पर आधारित प्रश्नों के उत्तरों को किया, हमने अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्नों को किया। अब हम आगे आपके लिए एक्स्ट्रा क्वेश्चन और एमसीक्यूज क्वेश्चन लेके आएँगे। आप इन वीडियोस को अच्छे से समझें और देखें। तब तक आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।